एक बार की बात है, एक बहुत घना जंगल था, जहां सभी जानवर एक दूसरे के साथ बहुत प्यार से रहा करते थे। उस जंगल के बीच एक बहुत सुंदर और बड़ा तालाब भी था। उस तालाब में एक मगरमच्छ और उसका परिवार रहता था। और तो और तालाब के चारों ओर बहुत सारे मीठे मीठे फलों के पेड़ लगे हुए थे। उनमें से एक जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था। उस पेड़ के जामुन बहुत मीठे थे। बंदर और मगरमच्छ एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त थे। बंदर पेड़ से मीठे और स्वादिष्ट जामुन खाता रहता था और साथ ही साथ अपने दोस्त मगरमच्छ को भी देता रहता था। बंदर अपने दोस्त मगरमच्छ का खास ख्याल रखता था और मगरमच्छ भी उसे अपनी पीठ पर बैठाकर पूरे तालाब में घुमाता रहता था। ऐसे ही हंसी खुशी दिन निकलते गए और दोनों की दोस्ती बहुत गहरी होती गई। बंदर जो जामुन मगरमच्छ को खाने के लिए देता था, मगरमच्छ उनमें से कुछ जामुन अपनी पत्नी के लिए भी ले जाता था। दोनों जामुनों को बड़े ही चाव से मिलकर खाते थे। कुछ दिनों के बाद मगरमच्छ की पत्नी ने सोचा कि बंदर तो हमेशा ही स्वादिष्ट जामुन खाता रहता है, जब जामुन इतने स्वादिष्ट है तो उसका कलेजा कितना स्वादिष्ट होगा। उसने ये सारी बात मगरमच्छ को भी बोली और वह उससे जिद करने लगी कि उसे तो बंदर का कलेजा ही खाना है। मगर ने उसे बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन उसने उसकी एक भी बात नहीं मानी और वह मगरमच्छ से रूठ गई। अब मगर को न चाहते हुए भी उससे हाँ बोलना पड़ा। उसने अपनी पत्नी से कहा कि वह बंदर को अपनी गुफा में लेकर आ जाएगा, तब उसका कलेजा निकालकर खा लेना। हर दिन की तरह स्वादिष्ट जामुनों के साथ बंदर मगरमच्छ का इंतजार कर रहा था। कुछ ही देर में मगर आ गया और हमेशा की तरह दोनों ने मिलकर जामुन खाए। मगरमच्छ ने बंदर से बोला कि दोस्त, आज तुम्हारी भाभी तुमसे मिलना चाहती है, चलो तालाब की दूसरी ओर मेरा घर है, आज वहां चलते हैं। बंदर भी मगरमच्छ की पत्नी से मिलने के लिए तुरंत मान गया और उछलकर मगरमच्छ की पीठ पर बैठ गया। मगरमच्छ उसे लेकर अपनी गुफा की ओर बढ़ने लगा। जैसे ही दोनों तालाब के बीच पहुंचे, वैसे ही मगरमच्छ ने कहा कि मित्र, आज तुम्हारी भाभी की एक इच्छा है कि वह तुम्हारा स्वादिष्ट कलेजा खाए। ऐसा कहकर उसने बंदर पूरी बात बता दी। सारी बात सुनकर बंदर कुछ सोचने लगा और मगरमच्छ से बोला, मित्र, तुमने मुझे ये पहले क्यों नहीं बताया? मगर ने पूछा, क्यों मित्र, क्या हो गया, तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो? बंदर ने बोला कि मैं तो अपना कलेजा पेड़ पर ही छोड़ आया हूँ, तुम मुझे वापस ले चलो तो मैं अपना कलेजा अपने साथ में ले आऊंगा, जिससे भाभी की इच्छा भी पूरी हो जाएगी। मगरमच्छ भी बंदर की बातों में आ गया और उसे वापस किनारे पर ले आया।
वो दोनों जैसे ही किनारे पर पहुंचे वैसे ही बंदर झट से अपने पेड़ पर चढ़ गया। पेड़ पर चढ़ते ही बोला कि मूर्ख मगरमच्छ, तुझे पता नहीं कि कलेजा हमारे अंदर ही होता है। मैं हमेशा ही तुम्हारा भला सोचता रहा और तुम मुझे ही खाने चले थे। कैसी मित्रता है ये तुम्हारी। चले जाओ यहाँ से, अब मैं तुम्हारा मित्र नहीं हूँ। मगरमच्छ अपनी करनी पर बहुत शर्मिंदा हुआ और उसने बंदर से माफी भी मांगी। लेकिन अब बंदर उसकी बातों में नहीं आया और उसे वहां से चले जाने को कह दिया। शिक्षा, मुसीबत के समय घबराने की वजह हमें अपनी बुद्धि का उपयोग करके उसे दूर करने का उपाय सोचना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।